तो सच्चाई को आपसे छुपाने की कोशिश की है उस सच्चाई को आपके सामने रखोंगा बंदुगर अर्विन केजिवाल जी ने इस प्रकार से एक पिक्चर पेंट किया कि मोदी जी जो है वो दिल्ली की गरीब जन्ता को जो उनका अधिकार है उनका राशन है उससे बंचित रख रहे हैं और डोर टू डोर जो डलिवरी होनी चाहिए राशन का कहीं न कहीं इस डोर टू डोर डलिवरी को रोकने की कोशिश कर रहे है में तो ऐसा नहीं है हकीकत क्या है पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मोदी जी ने अर्थात केंद्र सरकार ने दिल्ली की लगभग 72.78 लाक लोग जो National Food Security Act के अंतरगत आते हैं उनके लिए मोदी जी ने क्या किया है और क्या दिया है जहां तक राशन का संबंद है देखे दो स्कीम है भी एक स्कीम है National Food Security Act जिसको NFSA कहते हैं और दूसरा स्कीम है प्रधान मंत्री गरीब कलियान वोजना आप जानते हैं मोदी जी पूरे हिंदुस्तान के 80 करोड जनता को लुफ्ट राशन मुहया करा रहे हैं कोविड के समय तो ये दो स्कीम के अंतरगत दिल्ली में भी जो गरीब बंदू है उनको भी जो मजदूर है जिनको और शक्ता है उनको भी नोदी जी राशन पहुँचा रहे है कितना राशन अभी तक पहुचाया गया है और कितना पहुचा है इसका हिसाब किताब हम देंगे देखें याद रखिए भारती जंता पाटी हिसाब किताब में विश्वास रखती है ड्रामा में नहीं हम चाहते हैं कि हकीकत आपके सानने जाए यह जो नाशनल फूड सेक्योरिटी एक्ट है इसके अंतरगत 37,400 मेट्रिक टन राशन या अनाज आज तक दिल्ली को मोजी जी ने भेजा है और दिल्ली सरकार ने जो उने खुद हिसाब दिया है कि मई के महिने में इसका लगभग 90 प्रतिशत डिस्ट्रिब्यूट कर दिया है और दूसरा स्कीन जो है वो कधान मंत्री गरीब कर्यान योजना का है मैं मैं जून अभी जून महिना चल रहा है और मैं जून और जून के पांच तारिक तक का आपको हिसाब दूँगा इन दोनों महिनों में जो दिल्ली का कोटा है उससे अधिक 72,782 मेट्रिक टन यहां अनाज जो है मोदी जी ने दिल्ली को भेजा दिल्ली ने कितना उठाया दिल्ली 53,045 मेट्रिक टन ही उठा पाई अर्थात सारा उठा नहीं पाई इतना ही उठा पाई और यह जो 53,000 मेट्रिक टन उठाया है उन्होंने अपने कोटे में से उसका मात्र 68% ही उन्होंने बिस्ट्रिब्यूट किया है, मात्र 68% ही वो बाटने में समत रहें, बाकी वो बाट नहीं पाएं मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि यहां अर्विन केजरिवाल जी ने बहुत सारे आकड़े नहीं दिया पहला आकड़ा जो अर्विन केजरिवाल जी ने नहीं दिया वो यहां है, कि यह जो NFSA, National Food Security Act का स्कीम है, इसके अंतरगत कितना पैसा ही एक सबसिडारी स्कीम है, अर्थात इसका पैसा जो है वो केंडर सरकार देती है, और एक बहुत मिनिमन पैसा जो है वो राज्य सरकार दे अर्विन केजरिवाल जी कितना पैसा देते होंगे, मिनिमन जो पैसा है वो कितना देते हैं, और मोदी जी कितना देते हैं, आप देखें, दो राशनों की बात करेंगे, हम एक तो गेहू की बात करेंगे, और एक हम चावल की बात करेंगे, जहां तक गेहू का सवाल है, गे 25.73 रुपीज है जिसमें अर्विन केश्डिवाजी 2 रुपए देते हैं अर्था दिली सरकार 2 रुपए देती है ठीक उसी प्रकार चावल में अर्विन केश्डिवाजी मात्र 3 रुपए देते हैं और मोदी जी देते हैं 33.79 अर्था केंड सरकार देती है 33.79 रुपीज और राज्य सरकार देती है टीम रुपिया तो स्वाभावीक रूप से आप देखिए जो अधिकांश रेट है जो अधिकांश रेट है अधिकांश जो रेट है वहां केंद्र सरकार देती है और एक बहुत त्या मिनिमल अमाउंट जो है वो राज्य सरकार देती है, मगर उसमें भी जिस प्रकार की राजनीती हो रही है, वो हम सब देख रहे हैं। बंदुगन ये जो National Food Security Act है, यहाँ एक राष्ट्रिय स्कीम है, यहाँ एक नैश्नल स्कीम है। यह पूरे राष्ट्र में, पूरे भारतवश में एक यूनिफर्म स्कीम के अंतरगत काम करती है। यूनिफर्मिटी के साथ काम करती है, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो उडिसा हो, चाहे वो बंगाल हो चाहे वो कोई भी राज्य हो हर राज्य में uniformly काम करती है और कोई भी राज्य इसको disrupt नहीं कर सकता है कोई भी राज्य का ये अधिकार नहीं है कि National Food Security Act को बंद कर दे और अपने तरीके से उसी स्कीन में से स्कीन निकाले देखे अगर अर्विन केजरिवाल जी वाकरी गरीबों के बीच में इसके अतिरिक्त कोई राशन बाटना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि वो गरीबों का कल्यान करे इसके उपर कर कल्यान करे तो उसके लिए अर्विन केजरिवाल जी राशन प्रोक्योर कर सकते हैं जो केंद केंदर सरकार देती है उसके अलावा भी रासन खरीद सकते हैं और नोटिफाइड रेट में खरीद सकते हैं अथा जो रेट मैंने आपको कहा उस रेट के अलावा भी उस रेट के अलग भी जिस रेट में बंगाल को मिलेगा जिस रेट में जहरखंड को मिलेगा जिस रेट में काम कर सकते है, मगर जिस प्रकार से वो ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि केंद्र उनको उनका स्कीम चलाने नहीं दे रही है, ये गलत हैं, दूसरा विषह अर्विंकेज्रिवालुजी क्या जिए ज़ो स्कीम है, घर घर राशन वाला स्कीम है उसमें एक बहुत बात जो बहुत महत्वपून बात है उसको बड़ी चतुराई के साथ अलिल के ज्रिवाजी ने चुपा दिया उसमें एक प्रावधान है कि आप ये जो राशन है जो आप फेर प्राइस शौक में पाते हैं उस राशन को दिल्ल की सरकार लगाईगी देखे नाशनल फूट सेक्योरिटी आक्ट में कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज के विशे में नहीं बताया गया है कि कोई एक्स्ट्रा चार्ज कोई भी राज्य लगा सकती है जो केंद्र के नियम है उन्हीं केंद्र के नियम के मुताबिक चलना पड़े इस विशय को अर्विन केज़िवाल जी बताते नहीं है इस विशय को अर्विन केज़िवाल जी छुपा देते हैं और केंद्र सरकार ने पुश्ट्रूब से कहा है कि आप कोई भी केंद्र का जो कानून है केंद्र का जो स्कीन है उसमें extra charge लगा करके उसे अलग तरीके से रा राशनकार हो इसका प्रावधान केंद्र की सरकार ने किया था वाकी राज्य इस काम को कर रहे हैं आगे बढ़ा रहे हैं मुझे दुख के साथ कहना पढ़ रहा है बंदुगन की दिल्ली की सरकार ने इस विशय को मना कर दिया कि वो वन नेशन वन राशनकार में आगे नहीं बढ़ेंगे और आज नोंने इस काम को आगे नहीं बढ़ाया है जिसके कारण हजारों हजार जो मजदूर होते हैं जो गईव होते हैं जो माइगन क्लेबर्स होते हैं आज वो राशन से बंचित रह रहे हैं जबकि यहां प्रावधान बिना किसी पैसा खर्च के दिल्ली सरका आराम से कर सकती थी केंद्र ने इसका सारा प्रयोजन किया हुआ तो और केंद्र ने बार-बार चेताया है केजरिवाल जी को कि केजरिवाल जी आप One Nation One राशन काड़ इसका इसको फोलो करिये इसको आप बनाइए देख़े अर्विन केजरिवाल जी कह रहे हैं कि वो घर घ बायोमेट्रिक सिस्टम के माध्यम से जान जाएंगे कि डोट डोट डेलिवरी हो रहा है कि नहीं हम आपके अंगुठे ले लेंगे हम आपका कोई ऐसा बायोमेट्रिक निशान लेंगे जिससे कि यह जो हिसाब है कि सही विक्तियों तक पहुंच रहा है कि नहीं वो हिसाब हम मशीन होती है जो इंटरनेट के माध्यम से कनेक्टेड होती है उसमें जो भी डेटा जाता है वो डेटा सरकार के उच्छ अधिकारियों तक सरकार के कंट्रोल रूम तक पहुंच जाता है 2018 के अप्रेल के महीने से अर्विंद केजडिवाल जी ने दिली के जो 2000 फेर प्राइस शॉप है जहां ये राशन दित्रीत किये जाते है उन्होंने ये जो पी ओएस मशीन है ये पी ओएस मशीन है जो इंटरनेट के माध्यम से काम करते हैं उन्हें बंद करवा दिया था और आशन उचित रहती तक जा रहा है या नहीं ये कैसे मानूं पड़ेगा जम आपने पी ओएस मशीन ही बंद कर रखा है और अब बहुत कहने के बाद आपने पी ओएस मशीन चानू करने की बात की और दिल्ली की जनता को जानके आश्चरी होगा छोटे छोटे राज्यों जो अधिक आधार काड ऑथेंटिकेशन है अर्थात ये जो आधार काड के माध्यम से कि आधार काड एक गरी व्यक्ति के घर में अर्विन केज्रिवाल जी जाते हैं उनको राशन देते हैं तो आधार काड के माध्यम से कि इस व्यक्ति को राशन पहुचा की नहीं ये आधार क जी ने इस पे कोई काम नहीं किया है, हमें मालूम ही नहीं पड़ेगा कि अर्विन केजरिवाल जी ये राशन उठा करके किसको दे रहे, तो आप बताईए किया ये बहुत बड़ा स्कैम, मैं तो कहूंगा ये स्कैम होते होते रुका है, ये बिल्कुल 25 तारिक से जो अर्वि बेखती तक ये राशन नहीं पहुँचेगा, और ये राशन नजाने किसके पास पहुँच जाता, ना उसका आधारकार अथिंटिकेशन है, ना वहाँ EOS मचीन है, और आखिरकार बाद में आप दिल्ली में देखते कि 7, 8, 10 गुना अभिक इंफ्लेटेड प्राइस में गे राशन कार कैसे बनाते थे, इनके मंत्री आपको याद है ना, ये इनके राशन कार मंत्री राशन कार ऐसे बनाते थे, फेवर लेके लोगों से राशन कार बनाते थे, पूरा केस कोट में गया और अरविन केज़िवाल जी को अपने मंत्री को ही हटाना पड़ा, अरविन ज जाने में ही आप भपला करते थे, sexual flavor लेके आपके जो मंत्री है वो राशनकार बनाते थे, बंदुगन आज पाटी में हमारे कहा भी है और आपे ट्वीट भी देखा है, कि A, B, C, D, E, F, ये जो अर्विन केजरीवाल के A, B, C, D, E, F है, हम उसको आज उजागर करेंगे, क्या है अर्विन केजरीवाल जी का ये governing module या उनका जो काम करने का तरीका है, A क्या है, A for advertisement, केवल advertisement करना है, कुछ करना नहीं है, केवल advertisement करना है, आज आप देखते होंगे, कि वो जो बहुत सारे सिलिंडर रखे हुए होंगे, और उसके भीच अर्विन केजरीवाल जी मास्क पह और वेव की तैयारी कर रहे है, अर्विन केजरीवाल जी ऐसे ही अगर आप सिलिंडर के बीच में मास्क पहन करके सेकेंड वेव से पहले चल दिये होते, तो आज सेकेंड वेव ही नहीं होता और ये सारी चीज़े नहीं होते, आप उस समय भी advertisement कर रहे थे, आज भी advertisement कर रहे 900 करोड के आसपास आपने advertisement में खर्च किया और दिल्ली वासियों, अगर यही 900 करोड रुपे उन्होंने राशन पे खर्च कर दिया होता ना, तो आज घर-घर अनाच तो क्या, घर-घर फलफूट तक पहुच गया होता, सबके घर में एक सेव, एक अनार भी पहुच रहा हो होता, अगर वो आप यह 1000 करोड रुपे advertisement पे नहीं करच करते, A for advertisement, B for blame, हर चीज में, मोदी जी आपने ऐसा कर दिया, मोदी जी आपने मुझे oxygen नहीं दिया, मोदी जी आपने मुझे remdesivir नहीं दिया, मोदी जी आपने हमें hospital का bed नहीं दिया, फिल सुबह उठके देखो तो बेड़ दे दिया है, अर्विन केजडिवाल जी ने सब को oxygen दे दिया है, हम घर घर oxygen पहुचाएंगे, अरे आप तो blame कर रहे थे सुबह सही कि मोदी जी ने आपको कुछ नहीं दिया, और फिर कैसे आपने घर घर पहुचा दिया, मोदी जी राशन नहीं दे रहे, राशन क् कर रहे हैं, जब कि जो भी आपका due है, वो due आपको मई और जून के महिने का, वो दे दिया गया है, आप उसे distribute नहीं कर पा रहे हैं, फिर भी B for blame, A for advertisement and B for blame, C for credit, हर चीज में credit लेना है जी इनको, बस credit, सुबह से उठकर दोनों भाई, अर्विन केजडिवाल और मनिशी direction, अरे आपको तो, आप तो खुदी बोलते हमें काम करने नहीं दिया जा रहा है, कोई भी नहीं चाहता है कि दिर्ली सरकार काम करे, मोधी जी आपको सारे अरंगे अटका के रखे हुए, कोई भी आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा है, फिर कहीं चीज सी credit लेने ते हैं, मोहला क्लिनिक खोल दिया, हमने पूरे विश्व का सरसे बड़ा मोहला क्लिनिक है, आप देखिए हर गली कोने में मोहला क्लिनिक है, इतना credit लिया आपने, फिर निकला क्या, खोदा पहाड निकली, चुरिया, मोहला क्लिनिक का क्या हो रहा है जी, आप बताईए, और तो और मैं तो आप एक जजमेंट भी पढ़के सुनाओंगा पहले A, B, C, D, C for credit, A for advertisement, B for blame, D, drama, आज पता में किस, मैं तो मोधी जी आप देखिए लड़ने का समय ही नहीं है जी, हम सब को मिलके खाम करना चाहिए जी, हम किसी भी विशे में राजनीती नहीं करता हूं, अरे अर्वि जन्री के समय तो आप रजाई ओर के लेटे हुए थे, आप राजपत पे कैसे रजाई ओर के लेटे हुए थे, कि 26 जन्री तक नहीं होने दूंगा, और आप बोल रहे हैं, आप राजनीती नहीं करते हैं, हर चीज में राजनीती करते हैं, वेक्सीन में राजनीती, राशन म में राजनीती, बेड में राजनीती, वेंटिलेटर में राजनीती, हर चीज में राजनीती करतें, आप फिर ऐसा ड्रामा करतें, कि मैं तो कुछ नहीं करता हूं, जी, वो सारा कुछ मोदी जी मुझे नहीं करने दे रहे हैं, और E, A, B, C, D, D तो हो गया, E, excuses, बहाने, हर चीज में आप बहाने देख लीजे, हर चीज में बहाने देख लीजे, जब आज स्पश्ट रूप से आपको सरकार ने कहा है कि आप घर-घर राशन देना चाहते हैं, स्वागत है, अनाज है, गुदाम में अनाज है, आप आएं, अनाज खरीगें, और जिस प्र कोटिफाइड रेड है, उसमें खरीदिये, खरीद के जाके घर-घर बाटिये, कोई आपत्ती नहीं है, नहीं, जो मोदी जी दे रहे हैं, उसी में अडंगा फसाना है, और फिर बाग में रोना भी है, एक्स्क्यूस भी ढूंडना है, कि देखो जी मोदी जी ने नहीं करने और यह तर एक्स्क्यूस होगा, तो सभाविक है, एक फोर फेलियोर, गवर्मेंट का पूरा फेलियोर हो गया है, ना एक हॉस्पिटल बनाया, ना कोई इंफ्रस्ट्रक्चर बनाया, ना वेंटिलेटर प्रोक्योर किया, ना ऑक्सिजन प्लांट बनाया, कभी कहते हैं, इस सुबह आके, मोदी जी ने बनाने नहीं दिया, तो हविन केज़िवाल जी, ये A, B, C, D, E, F के ड्रामा को बंद करिये, और मैं एक विशह भी आपके सामने केज़िवाल जी रखना चाहता हूँ, आज आपने एक ऐसी बात कही जो आपको शायद नहीं कहना चाहिए था, ले जी जेपी तो उनके पैर को छुके निमस्कार करती है, ये दुकानदार हमारे बच्चों को हमें राशन देते हैं, कोरोना के समय बेचारे इतनी दिन तक लॉकडाउन में रहें, आप इनको कह रहें कि ये सूपर स्प्रेडर हैं, और ये हमारे बच्चों को मार डालेंगे, हमारे दुकानदार हमारे बच्चों को क्यों आड डालेंगे बला, आपने कहा कि माबाब दुकानों में आ जाएंगे, और फिर माबाब को कोरोना हो जाएगा, और फिर हमारे बच्चों, आप दराती हैं क्यों लोगों को, क्यों दराते हैं, ये अनलोकी प्रक्रिया तो आपनी ये स्टेटमेंट क्यों दिया कि ये दुकांदार जो है वो सूपर स्प्रेडर है कोई दुकांदार सूपर स्प्रेडर नहीं है वो अपना व्यवसाय कर रहा है कानून को पालन करके कर रहा है मास्क पहन के कर रहा है डिस्टेंसिंग के साथ कर रहा है और दुकांदार का प्रेहोगर विंके जिवाल जी को बिल्कुल नहीं करना चाहिए और देखिया विंके जिवाल जी आज तुम्हें धन्यवाद देता हूं कि जिस प्रकार से केंदर सकार ने बहुत बड़े स्कैम को होने से रोक लिया और वो स्कैम था कि आप ये सारा का सारा जो गुदाम से डाइवर्ट करने वाले थे, अनाज, गरीबों के नाम पर और इसका स्कैम करने वाले थे, आज वो स्कैम होने से रुख गया है, मुझे लगता है ये दिल्ली की जंता के लिए बहुत रहात का विशा है, बहुत-बहुत धन्यवाद. कैसे करें उनका सवाल कैसे ले अब उनको लिया है कि अब उसको लाओ वो म्यूट ही था ना आप ले आई ये गोला मैं उनसे सवाल पूछता हूँ सर आप राशन की बात कर रहे हैं पर ये बार बार होता रहा रहा है कि घर्विन के जोल नहीं ये भी बोला कि उन्होंने चार बार एक बार नहीं चार बार खाई गेजिती एलजी के पास और एलजी चाहते तो उसको सिर्फ अप्रूफ करके भीजना था और डिलीवरी हो जाती राशन की गरीवों को सेंट्रल गवर्मेंट बार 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 इसमें अडंगा राती है काम महीं करने देती ये बार बार उनका हमेशा से वह लेवल करते रहे हैं बट लोग जो मैं उनक हमा जाता है कि दिल्ली गवर्मेंट एक फाइल भीजी एलजी ने उसे रिफ्यूज कर दिया तो यह नहीं देना चाहते है तो कैसे बीजेपी एंशार करेगी कि टैक्स एकदम लोगों के सामने रखे ताकि दूद का दूद और पानी का पानी नहीं देखिए अभी प्रेस क जो अन अनाज के गुदाम में अवेलेबल वे उसे आको खरीडना होगा उसमें किसी प्रकार की ना पर्मीशन की अवश्यक्ता है और किसी प्रकार की ना अरचन होने वाले हैं मगर आप अगर ये कहेंगे कि जो एक uniform scheme पूरे भारतवर्श में चल रहा है उस uniform scheme के साथ आप छेड़ चाड़ करेंगे और उस uniform scheme में जहां checks and balances and transparency नहीं है आपके पास ना तो आधा की authentication है ना आपके पास POS की machine है और ना ही आप distribution system में extra charge क्या लगा रहे हैं ये बता सकते हैं त मुझे लगता है बुना उत्तर दिये अर्गन केज्रिवाल जी को इस प्रकार से राजनीती नहीं करनी जाए इस सवाल मेरा है अर्गन केज्रिवाल ने कहा है वो third wave के लिए तयार है सेंटर गवर्मेंट को हमेशा intervene कर अपड़ा है जब जब COVID की situation दिल्ली में खराब हुई है आपको लगता है बीजेपी की तरफ से क्या ये तयारी रहेगी कि आप भी सेंटर गवर्मेंट को आप अपरोच करें कहले ही third wave के लिए तयार है क्योंकि हमने हमेशा ये देखा है क कि जब जब situation खराब हुई है दिल्ली सरकार हमेशा सेंटर के हर्फ उन्होंने सीख ही है आपको लगता है कि दिल्ली के लिए सही में तयार है और उन्हें सेंटर के हर्थ की जरूरत नहीं पड़ेगी देखिए जहां तक दिल्ली का सवाल है आज मैंने प्रेस कॉंफेंस में भी कहा अगर दिल्ली की सरकार अभी कह रही है कि वो third wave के लिए तयार है वो oxygen plants बना रही है beds बिचा रही है ventilators ला रही है तो सुभाविक है second wave के लिए भी ये सब कुछ कर सकती थी क्योंकि आज तो उन bowling मोडी जी की सरकार में उन्हें मार्च के महीने से पहले दिया था पांक शे बार चिठी लिक्के केंदर की सरकार में अर्वं केजरिवाल जी की सरकार कुछ चिताया था डीन दूसा वेव आए गा उससके लिए आप तयारी कर लिजी अगर यही तयारी जो आज वो दवा कर रहें कि थर्ड रेव के लिए करते तो जितने लोगों की मुल्टी हुई है डिली में जिसका सरवाधिक के स्वेट रहा है आज यह लोग हमारे बीच में होते और इतने परिवार आज इतने दुख से नहीं गुजर रहे होते कहीं न कहीं अर्विंद के जीवाल आज भी लगता है के वर ट्विटर ट्विटर भी खेलते रहते हैं राहुल गांदी जी के लिए ट्विटर पर ही राजनीती करना उनका राजनीती का सबसे महत्यपून विशय है उनका सबसे बड़ा प्लैटफॉर्म है हमें लगता है गरीबों के बीच राशन देकर हमें लगता है और हम तो सुजाव देंगे राउन गानेजी को कि आप इस platform से बाहर जो Congress साशी त्राज्य है जिनमें घपले घुटाने हो रहे वैक्सिन को लेकर कहीं जमीन पे गार दिया जा रहा है कहीं डस्बिल पे पेग दिया जा रहा है तो कहीं पर जो वैक्सिन सरकारी रेट पे प्रोक्योर किया जा रहा है वो आप प्राइवेट हॉस्पिटिल्स को दे रहे हैं बेजने के लिए प्रॉफिटियरिंग करने के लिए वो ही विशियों पे ज़रा फोर उठा करके अपने मुख्य मंत्रियों से बात कर लिए और उसके बाद प्रॉफिट प्रॉफिट करते रहें वो अलग निशा है पहले फोर उठा कर बात करें